हेलो प्रेंट्स वेल्कम बेक्ट माई यूट्यूब सीनेल अपलोग कैसे है आई होप अपलोग अच्छे होंगे आज मैं और एक नियू रेचिप लेके आप लोग के समने में आ तो आज बहुती यूनिक टाइप से मैं आपको एक मसाला करी बना के दिखाऊंगी जो कि आप लोग को बहुती पसंद आएगा आज का वीडियो पसंद आएगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूले तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो देखिए आप पेक में टीफिन बक्स लेए हूं इसमें अंडा सारे में फोड के डाल रहे हूं आपको जितना चाहिए जितना मेंबर है आपके घर में उसी सब सब अंडा ले सकते हैं उसके बाद इसमें एड़ करेंगे स्वादनुसान नमक और थोड़ा सा एक पिंची से हल्दी पाड़ पानी ना चला जाए और आप टीफिन बक्स लीजिएगा और उससे पहले ना टीफिन बक्स के अंदर में थोड़ा सा देल लगा लीजिए जबकि अप अंटा को निकालेंगे बाहर जो केक टाइप का बन जाएगा तो असानी से निकल जाएगा तो दीखिए मैंचा से इसको मिक्स कर दी हूं और अभी इसको ड़कन है इसको लगा लेंगे और इसको बोम के ङळए में पानी में इसको रखेंगे तो चलिए यहां पर कड़ाई में मैं पानी 2 गलास करम कर रहे हूं और यह बॉल होना श्टार्ट हो गया है तो इसको ठीफिन हो से छोड़ देंगे ताकि अच्छा से हमारा अंडा जो है कूख हो जाए गया तो पंदरा विस मिनिट के दिख बाद देखिए चिले में आपको टिफिन का ढखका निकाल के दिखा लेती हूं तो आप ध्यान से इसको निकाल लिए गए क्योंकि ये टिफिन बहुत ही गरम है ठ इसको स्क्वेर स्कर काटके निकाल रही हूं आप चाहे तो प्लेट में निकाल सकते हैं उसकी बाद कट कर सकते हैं तो आपको जो भी सेब पसंद है उसे सेब में आप कट कर सकते हैं तो मैं यहाप स्क्वेर सब दे रही हूं देखने में भी सुन्दर है और खाने में तो ब इसको में फ्राइ कर देती हूं तक कड़ाई में तेल लेंगे दो से तीन चामच जेल गरम होने के बाद जितना भी हम लोग पिस-पिस करके काटे थे अंड़ा उसको फ्राइ कर लेंगे तो यह Time अविए एकरी का बहुत ही यूनिक रेशिप है और अफ जरूर अपने घर में बनाइएगा खा यह बहुत ही टेसिटी रेशिपी है इसको आप का इसको स्कूबंडने में दोनों साइड तो देखें निकाल देते हैं वे सब्सक्णूने में निकाल देते हैं तो देखें क्यक्ता चैसे लग रहा है बिल्कुल Państwo पनीर ळाओ है तो चलें में एक प्लेट में निकाल लेती हुँ देखिए सारे रंड़ा को में निकाल दी हूँ, अभी उसी कड़ाई में करी बनाएंगे तो उसी कड़ाई में थोड़ा सा कड़ी मसाला अड़ करेंगे इलाइची, दालचीनी, काली मेर, उसके बाद अध्रक, लसुन, और प्याज का पेस्ट अड़ करेंगे सारे चीज को अच्छा से मिलाएंगे, पाउडर बसा मसाला में हल्दी पाउडर, वेच्चा पाउडर, जीरा पाउडर, अधने पाउडर अड़ करेंगे मसाला को अच्छा से पका लेंगे, जब तक इसका तेल उपर ना आ जाए, तब तक इसको कसेंगे इसमें मैं फ्रेंड्स एक चमच चिकेन मसाला एड़ की थी आप चाहे तो इसको एड़ कर सकते हैं यह तो स्किप भी कर सकते हैं चिकेन मसाला एड़ करने से थोड़ा से स्वाद बहुत अच्छा आता है तो दिखिए हमारा जो मसाला है बहुत अच्छा से कूख हो चुका है इसमें स्वाधनुसा नमक अड़ करेंगे तो मैं पहले अंडा में नमक दी थी उसी साफ से हम लोग नमक को अड़ करेंगे दो से तीन मिनीट मसाला को अच्छा से कूप कर लेंगे अभी दीखे हमारा मसाला बहुत अच्छा से कूप हो चुका है अभी में इसमें एड़ करूंगी दो से तीन बॉयल किया हुआ आलो इस तरह से हाथों से मैश करके डालेंगे आपको कोई सेप नहीं चाहिए इस तरह से हाथ से मसाल लेंगे और सारे आलो को मिक्स करेंगे और जो हम लोग फ्राइ करके रखेते एग उसको भी एड़ कर लेंगे और अच्छा से मिक्स करेंगे और जितना आपको जोल चाहिए उसी इसाब से हम लोग पानी एड़ करेंगे तो देखिए इसमें मैं हाप गलास जैसे पानी एड़ कर रही हूँ यह देखिए और एक बॉयल आने तक इसको छोड़ देंगे ताकि जितना भी मसाला है वो अंडा में अच्छा से मिल भूल जाएगा और हमारा करी है स्वाधिस बन के रेड़ी हो जाएगा तो हमारा करी बन के रेड़ी हो गये आये हो पच्छा का रेसिपी आप लोको पसंद आया होगा